threesome threesome एक रोमांचक यौन अनुभव हो सकता है, लेकिन इसे सही तरीके से और आपसी सहमति से करना जरूरी है। यहाँ कुछ महत्वपूर्ण सुझाव दिए जा रहे हैं जो आपके threesome अनुभव को बेहतर बना सकते हैं। सहमति और पारदर्शिता। सबसे पहले तीनों लोगों की सहमति आवश्यक है, किसी भी तरह का दबाव नहीं होना चाहिए। threesome से पहले सभी की सीमाओं और इच्छाओं पर खुलकर बातचीत करें ताकि हर कोई सहज महसूस करे। सुरक्षा का ध्यान रखें, सेफ sex का पालन करें, कंडोम और अन्य सुरक्षा उपायों का उपयोग सुनिश्चित करें ताकि यौन संचारित रोगों एस और अनचाही गर्भावस्था से बचा जा सके। सही साथी चुने। threesome के लिए ऐसा साथी चुने जिस पर आप भरोसा करते हो और जिसके साथ आप और आपके partner सहज हो। रिश्ते में हैं तो पहले अपने partner से इस पर खुली बातचीत करें ताकि किसी भी तरह की ईर्ष्या या असुरक्षा न हो। ईर्ष्या से बचें और धीरे धीरे आगे बढ़ें। threesome में ईर्ष्या की भावना उत्पन्न हो सकती है, इसलिए सुनिश्चित करें कि हर कोई एक दूसरे की भावनाओं का सम्मान करे। धीरे धीरे शुरुआत करें और सभी को इस अनुभव का आनंद लेने का मौका दें। आफ्टर केयर करें। threesome के बाद सभी एक दूसरे से बात करें और देखें कि हर कोई मानसिक और शारीरिक रूप से ठीक है। आफ्टर केयर के तहत आराम करें और सकारात्मक भावनाओं को साझा करें। निष्कर्ष, threesome एक मजेदार और रोमांचक अनुभव हो सकता है, लेकिन सहमति, सुरक्षा और एक दूसरे के प्रति ईमानदारी सबसे जरूरी है।